36 गड़ के नरेटबुर्ट जीले में कॉंग्रेस नेता विक्रम बैस की सोमवार रात गोली मार कर हत्किया कर दी गई है बाइक सवार बतमाशों ने उनको तीन गोली अमारे इसके चलते बैस की मौके पर ही मुथ हुए अगले दीन मंगलवार को बैस का शव कॉंग्रेस दप्तर ले जाये गया है यहां स्रिधांजने देने के बाद अंतिम संस्कार के लिए मुक्ती धाम ले जाया जा रहा है जानकारी के मताबिक विक्रम बैस जीला मुख्याला के बकरू पारस्तित अपने घर के बाहर टहलने के लिए निकले थे इसी दोरान बाइक सवार पहुंची और विक्रम पर एक के बाद एक तीन गोलिया गागी गई इसके बाद हत्यारे भाग निकले गोलियों के वाद सुनकर आसवास के लोग अपने अपने घरों से बाहर निकले उन्होंने देखा कि विक्रम बैस खूल से लत्पत जमीत पर पड़े हैं इसके बाद फॉरण उन्हें इस जिलस्पता लाया गया जहां डॉक्टरों ने उन्हें ब्रित खूसित कर दिया है बीज बस्ती हुई इस वारदात के बाद लोगों में दहशत का महौन है शुरुवाती जास में वारदात के आपसी रंजिश में ही होने की बाद सामने आई है घटना नरायनपूर सीटी को तवाली शेतर की है वैडिप्टी सीम अरुन साव ने कहा कि भासपा सभी हत्या के मामने में गंभीर है हर मामने की जास होगी किसी भी तरह के अपरात को बरदाश नहीं करेंगे धर परिवहन संग ने हत्या के विरोध में एक दिन बंद का वहन किया है नरायनपूर के एस्पी प्रभात कुमार ने बताय की करीब 3-4 हमलावार पहुंचे थे दस्टल से बोली चलाए गई है शुरुवाती तोर पर जास में पाया है या नकसली घटना नहीं है हो सकता है आपसी रंजिस हो उन्होंने कहा कि जल्द ही आरूपी पुलिस की गिरप्त में होंगे विक्रम बैस पिछले कई सालों से कॉंग्रेस पार्टी से जुड़कर काम कर रहे थे वे ब्लोग का पॉंग्रेस कमेटी का पांध्यक्षते इसके लावा नरानपूर परिवहांसं के सची उपी भी फे वे रिपोर्ट खट पत्यों से